बिस्मिलार्मानुरहीम असलाम अलेकूम टेन किलास मैथ एक्सराइज 1.2 के पार 2 में नालेज वेज के लंदर की जानियत से खुशामने बच्कों आज हम इस लेक्चर में पिछले लेक्चर में रहा जाने वालों जो सवालात थे बाट 7, 8, 9, 10 उनको शाल करेंगे तो अच्छेने वीडियो का अगास करते हैं सवाल नमबर 7 में हमें क्या रहा है अब हमें इस तरह से दिये हुए 3 divided by x minus x minus 4 by x minus 5 is equal to 1 तो इसके लिए आपने ये quadratic equation है, x c value आपने find करनी है, और quadratic formula के जारी तो सबसे पहले तो बचो अब आपने इसको ज़रा denominator जो है ये denominators आपने खतम करने है, denominator खतम करने के दो तरीके हैं, एक तो आप x minus 6, x minus 5 का LCM ले ले यहाँ solve करें और denominator को वहाँ shift करने है दूसरा तरीका जो थोड़ा सासान है, उसमें ये है कि जितने भी denominators हैं, उनको आप सारी तरीके साथ multiply करने हैं, ठीके, तो हम दूसरे तरीके पर आते हैं, solution तो इसके लिए आप सवाल लिखेंगे, 3 divided by x minus 6 minus 4 divided by x minus 5 is equal to 1, तो आप सबसे पहले, multiply x minus 6, x minus 5 और इसके जिन्विने टिर्वर्न उसको रहे हैं तो सारी टर्म के साथ जो हैं, आप multiply करें, तो ये अब आपके पास एसर हो जाएगा, आपके पास फोस्टर में, 3 divided by x minus 6, उसके साथ आपने multiply करना है, x minus 6, x minus 5, उसके बाद minus का निशान है, minus का निशान लिखके, इस second term है, इ x minus 6, x minus 5, इसको multiply करना है, किसके साथ, 4 by x minus 5, is equal to 1, इसके साथ भी आपनी x minus 6, x minus 5 को multiply करना, इससे क्या होए, दिनो मुने टर्वर्न जोहां ये, खतम बन जाएंगे, x minus 6, x minus 6, cancel, x minus 5, x minus 5, cancel, अब याज़ जाएंगा, x minus 5, 3 multiply with, x minus 5, minus 4, multiply with, x minus 6, is equal to, x minus 6, x minus 5, 1 को multiply करना, सेम आता है, तो 1 को हम अठाएंगे, x multiply होए, x minus 5, x को इसके साथ multiply करना, फिर, minus 6, minus 6, multiply with, x minus 5, मेरे चाय का ताएंगे, अगर मैं चाय पीने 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 तो लाइट चले जाएगी, आपका लेक्शर रहाजएगी, आपका लेक्शर रहाजएगी, तो मैं दोनों काम साथ साथ कर रहा है, अब मैं हमारे पास 3 multiply x 3 x 3 multiply minus 5 minus 15 minus 4 x minus minus plus 4 6 24 is equal to x square x multiply minus 5 x minus 5 x minus 6 multiply x minus 6 x minus minus plus 65 30 कि अब आपके पास बहुत तरह हो गया कि आप यहां इदर देख लें कुछ गड़ बढ़ नहीं है इस साइड पर 3x-4x 3x-4x चाले गए यह हो जाएगा आपके पास तो माइनस x-15 प्लस 24-15 प्लस 24 यह आ जाएगा आपके प्लस 9 प्लस 9 is equal to इस साइड पर आजा एक्स करो ऐसे होगा इसको standard form में करने के लिए इन दोनों को हम वहाँ shift करेंगे तो यह आपके पास आजाएगा, यह दोनों जब वहाँ चल जाएगे, यहाँ 0 बच जाएगा 0 is equal to x square minus 11x plus 30, यह minus x वहाँ जाके plus x बन जाएगा, यह plus 9 वहाँ जाके minus 9 बन जाएगा मजीद यह बस्तरा होगा अच्छा, इसको हम 0 को वहाँ shift करेंगे, इसको यहाँ कर ले तो यह हो जाएगा x square minus 11x को उल्टा करके लग जाते हैं plus 30 plus x minus 9 is equal to 0, अच्छा, अब नहीं देखा, minus 11x plus x, तो यह हो जाएगा, x square plus 10x plus 30, और यह इदर आके, minus 9 plus 30, और minus 9 plus 21 is equal to 0, अब यह मेरे पास standard form में जो हैं, आ गई हैं, अब हमने इसको compare करना हैं, अब यह बस्तरा करना हैं, अब यह बस्तरा करना हैं, अब यह बस्तरा करना compare with x square plus bx plus c is equal to 0, जब हम compare कर लें, तो हमें क्या मिल जाएगा यह हम हमारे पास आजाएगा, a is equal to 1, b is equal to 10, यह साथी इटेल पे इसले lecture पर सम्झाहिए हुआ हैं, आपको, c is equal to 21, as we know, x is equal to minus b, plus minus b square minus 4ac, divided by 2a, इसके उपर, under, putting values, x is equal to minus b के जगा लिखूंगा 10, plus minus, b square 10 square minus 4, a के जगा 1, c के जगा 21, divided by 2, और a के जगा फे 1, यह साथी का, x is equal to minus 10, plus minus 10 का स्कार, 100, minus 4, 1, 4, 20, 1, 84, divided by 2, 1, 2, x is equal to minus 10, plus minus, 100 minus 84, 16, divided by 2, x is equal to minus 10, plus minus 16 का रूट होता है, 4 के बराबर, divided by 2, अब दो किसम के answer possible है, के, x is equal to minus 10, plus 4, divided by 2, या, x is equal to minus 10, minus 4, divided by 2, अगर इस्तरा हो, तो, x is equal to minus 10, plus 4, minus 6, by 2, ठीक है, और अगर इस्तरा हो, तो, x is equal to minus 10, minus 4, minus 14, by 2, दोनों जगा कटें possible है, 2, 1s are 2, 2, 3s are 6, 2, 1s are 2, 2, 7s are 14, तो, यहाँ आपके पास हार है, x is equal to minus 3 by 1, और यहाँ आपके पास हार है, x is equal to minus 7 by 1, तो, दिनोमिनेटर में 1 लिखते हैं नहीं है, ठीक है, तो, हमारा से solution set है, solution set में राखे है, minus 3, minus 7, चाय में कमल होगे, next round के तरफ जादे, इसले थावाल में, एक सोटक्सी मिस्टेक होगे, मेरे पास, वो इस्तरा था के x-square minus 10x plus 21 है, ठीक है, तो, a मेरे पास 1 होगा, अब b मेरे पास minus 10 होगा, और c मेरे पास 21 होगा, तो, जब हम कर्टेक में जाएंगे, तो, हमारे पास minus b, minus b, तो, यह आपके पास बराबर हो जाएगा, minus multiply, minus 10, तो, जो, main value आएगी, वो गएगा, 10 plus minus, आगे जो value आ रही थी, वो आपके पास आ रही थी, 4 divided by 2, तो, यहाँ से, value आ जाएगी, 10 plus 4, divided by 2, 10 minus 4 divided by 2, सारा answer वही आएगा, वो sign का थोड़ा सा मिसला था, चोड़ी से mistake हो गई, बड़ी बड़ी लोगों से कभी कभी, छोटी-छोटी mistake हो जाती है, तो, आप उस्यूठीक कर लें, अगले पारट पर जाती है, part 8 हमारे पास इसी तरह है, जिस तरह part 7 था, वो ही तरीक यह स्थावाल होगा, solution गाए, x plus 2 divided by, x minus 1 minus 4 minus x divided by 2x is equal to 2, 3, 6, 6 plus 1, 7, x plus 7 by 3, अब जिस तरीके से हम पिछला सवाल किये, उसके मताबिक तो x minus 1, 2x और 3 को इन सारी टर्म के साथ मोल्टिप्लाई करके आज सफ़ाज सकते ही, लेकिन मैंने आपको बताया था दूसर तरीका भी है, यह सवाल में यूसर तरीके से करता हूं, तो इसके लिए हम x minus 1 और 2x का अल्सेम लेंगे, 2x, x minus 1, ठीक है, इन दोरों को प्राटिक आजाएगा, और इस 2x को इस से मल्टिप्लाई करतेंगे, 2x को इसे मल्टिप्लाई करतेंगे, x plus 2, x minus 1 को इसे मल्टिप्लाई करतेंगे, 4 minus x, x minus 1, is equal to 7 by 3 को वैसे छोरतेंगे, यह आपके पास बन जाएगा, 2x multiply x, 2x उसके, 2x multiply 2, 4x, minus, 4 multiply x, 4x, 4 multiply minus 1, minus 4, minus x multiply x, minus x, minus x, minus minus, plus x minus x, divided by 2x multiply x, 2x सके, 2x multiply minus 1, minus 2x, is equal to 7 by 3, अब यह आपके पास असरा हो जाएगा, 2x सके, plus 4x, उसके बाद यह minus है, बाहर minus है, तो इन सारों के से मल्टिप्लाई होगा, यह हो जाएगा, अच्छा, minus multiply minus 4x, minus 4x, minus minus, plus, 4, minus, minus, plus, x square, minus, plus, minus, x, is equal to, 7 by 3, यह जो नीचे डिवाइड हो रहा था, इसको हम वहाँ shift कर देती हैं, चाहे तो अभी कर रहे हैं, चाहे तो बाद में कर ले, तो यह हम इस तरह कर लेते हैं, मैं आपको कर के बताता हूँ, 2x square minus 2x, ठीक है, आगे आजो, यह हो जाएगा, आपके पास, 2x square, और यह x square, कितना होगे, 3x square, यह plus 4x minus 4x, cancel होगे, और यह सिर्फ minus x बाचिक है, minus x, आप सेंपर लंबर देखो, plus 4, plus 4, divided by, 2x square minus 2x, is equal to, 7 by 3, अब यहाँ पर, हम cross multiplication करेंगी, इनको, इनको, डिनोमिनेटर्स को सदम करने देखे, तो आजाएगा, 3 multiply, 3x square minus, x plus 4, is equal to, 7 multiply, 2x square minus 2x, यह हो जाएगा, आपके पास, विश्व कुछ भी नहीं है, बाचाओ, ठीक है, 3, 3, जा, 9x square, less into minus minus, 3x, 3, 4, जा, let's tell, is equal to, 14x square, minus 14x, अब 14x square पड़ा है, तो आप 9 को वहाँ shift कर दो, तो यह आपके पास हो जाएगा, 14x square minus 14x, यह वहाँ 9 आजाएगा, minus 9x square, plus 3x minus 12, is equal to 0, ठीक है, इसको वहाँ shift कर दिया, इसको वहाँ shift कर दिया, यहाँ 0 बच गया, यह हमारे पास, इस तरहाँ में, त्रीक है, अब आप यहाँ देख लो, 14x square, और 9x square से minus कर दो, यह हो गया, मेरे पास standard form में आ गई, अब मैं इसको, जल्दी से, compare करूंगा, किसके साथ, a x square plus b x plus c is equal to 0 के साथ, तो मुझे क्या मिल गया, a is equal to 5, b is equal to minus 11, और c is equal to minus 12, अब इस a, b और c की value को हमने quadratic equation में डालना है, यहाँ कर लेते हैं, तो हम कहेंगे, x is equal to minus b, plus minus b square minus 4ac, divided by 2a, अडरो, तो x is equal to minus के जगा माइनस, और b के जगा जगा माइनस 11, plus minus b square की जगा फेर आजाएगा, minus 11, square minus 4, a की जगा आएगा 5, और c की जगा आजाएगा, minus 10, divided by 2 multiplied 5, x is equal to minus minus plus होगया, 11 plus minus, minus 11 का स्काल 121, यह minus minus plus होगया, 4 5 जगा 20, 20 multiply 12, 214, और दिवाइद भाइ 10, यह बेर पास हो जगा, x is equal to 11 plus minus, 361, divide by 10, अब यह हो जाएगा, x is equal to 11 plus minus, 361 का जब मैं square root ने काऊने, तो यह मेरा पास आता है, 19, divide by 10, ऐसे situation हो गई, अब 2 possibilities, मेरे पास बन भाइए हैं, बहुत असान है बच्चो, यहा तो हो गया, x is equal to, 11 plus 19, divide by 10, यह, x is equal to, 11 minus 19, divide by 10, x is equal to 11 plus 19, 30 divide by 10, तो यह हो जाएगा, x is equal to 3, यहाँ आजाओ, x is equal to 11 में से 19 चले जाएगा, तो यह आजाएगा आपके पास, 8, minus 8 by 10, x is equal to, यह हो रहा है, 2 के टेबल में देखो, 2 4 जाओ, 2 5 जाओ, minus 4 by 5, solution set में रेपास बन गया, 3 minus 4 by 5, यह मैंठा answer है, next part को देखते हैं, हर exercise की तरह, इस exercise का भी part 9, part 10, दूसरों से, मिश्किल है, मिश्किल असल में इसलिए थोड़े लेनती हैं, लेकिन, procedure शारा वही होगा, हम इसको जल्दी जल्दी साल करते हैं, solution में आ जाते हैं, सबसे पहले तो बच्चों हमने इसको एक denominator खतम करने, तो इसके लिए हम क्या कर लेते हैं, हम कहते हैं, multiply, x minus b, x minus a, वो इसका one है, with all terms, sorry terms के साथ, आप इसको multiply करें, आप पिछले सवाल वाला तरीकर भी कर सकते हैं, दोनों के LC में लें फिर क्रास multiplication करके कर लें, लेकिन मैं जरा इस तरीके से करता हूँ कि जरा जिल्दी हो जाए, तो यह आपके पास आजाएगा, x minus b, फर्स्ट रम क्या है, a divided by x minus b, ठीक है, उसके बाद, second term है, b divided by x minus a, आप इस फर्स्ट रम के साथ भी आपने ने multiply करना है, x minus b, x minus a, इदर भी, x minus b, x minus a, is equal to, 2, x minus b, x minus a, इदर भी multiply हो गया, इदर भी, इदर भीजिद ने, तो आप भी सबके साथ multiply हो गया, cutting हो गया, x minus b, x minus b, cut गया, यहाँ आपके पास बज गया, a, x minus a, x minus a, x minus a, cut गया, plus b multiply by, x minus b, is equal to, अच्छ, 2 अपने जगह पर, x multiply x, x उसका, x multiply a, minus a, x minus b, x minus minus plus a, b, अब आपके पास इस्तर हो गया, a, x के साथ multiply हो गया, यह हो जाएगा, a, x scale, minus a, multiply a, a, square, और यह आजाएगा, plus b, x plus minus minus b, x minus b, x is equal to, 2 x, square, minus 2 a, x minus 2 b, x plus a, b, अब इसको आगे ले जाते हैं, यहाँ, a multiply x, a, x आता है, square नहीं, ठीक है, तो, अब इसदर हम ऐसा देखेंगे, के, यहाँ से, a, x, और b, x गया हैं, इसको हम, वहाँ shift करेंगे, तो उस साइड पर आपके पास, बच जाएगा, is equal to, 2x square, minus 2x, minus 2bx, plus a, यह x उदर जाके क्या बन जाएगा, minus x, यह minus y उसको उदर जाके बन जाएगा, plus y square, यह bx, उदर जाके बन जाएगा, minus bx, यह minus b square जाके बन जाएगा, plus b square, i is equal to 0, अब 0 वहाँ चल जाएगा, यह उदर आजाएगा, ठीक है, और यह अब आपके पास आजाएगा, यह देखो, x square वाला सरफ a, तो यह हो जाएगा, 2x square, 2x, और x, minus 2x, minus x, minus 3x, minus 3bx, minus 3bx, minus 3bx, अब यह a square, b square, यह a b जाएगा, यह आया है, हमारे पास, a b यहाँ से आया है, यह a b, a b multiply 2, multiply a b, 2 a b, plus 2 a b, ठीक है, यह 0 उदर आजाएगा, is equal to 0, अब अच्छों, यहाँ पर हमारे पास, तकरीबन तकरीबन यह solve हो चुका है, इसको हम इस तरह कर लेते हैं, कि 2x से करें, यह a b, x यह a b, x common ले लेते हैं, minus इदर भी, minus इदर भी, minus भी common ले लेते हैं, और, x भी common ले लेते हैं, व offended क्या पतजहेगे, 3a plus 3b, 3a plus 3b, हम इस तरह कर लेते हैं, थ्री को भी common ले लेते हैं, तो यह ज़र इस तरह हो जाएगा माइनस से दर भी है, माइनस से दर भी है, माइनस भी है, माइनस भी है, थ्री दर भी है, थ्री दर भी है, थ्री common X से दर भी ए, X से दर भी है, X कामन, धरमयान में आ जागा, A minus B, लेकिन minus बार लिया हुआ है, तो A plus B, उसके बाद, next, हमारे पास, A square mu square 2AB is equal to, plus A plus B, all square is equal to 0, अब बचों यह मेरे पास क्या होगी है, यह मेरे पास standard form में आ चुक है हमारे पास x square, simple x और variable constant, हम इसको compare करेंगे, compare किसके साथ करने, x square plus bx plus c is equal to 0, यहां से हमें 3 values मिल जाएंगी, a, b, or c, a हमारे पास है 2, जो x square के साथ है, वो a है, जो simple x के साथ है अब यह क्या है, 3, a plus b, minus 3, और c हमारे पास यहां गया, a plus b, अब इस चीश को हमने quadratic equation में put करना है, तो यह अब हमारे पास इस तरह हो जाएगा, has quadratic equation हमारे पास है, x is equal to minus b plus minus b square minus 4 a, c, under root, divided by 2, value suit करते हैं, तो x is equal to minus की जगा minus b की जगा minus 3 a plus b plus minus, minus 3 a plus b holds के, minus 4 a के जगा फिर आजाएगा 2, और c के जगा आजाएगा, a plus b holds के, divided by 2, और a के जगा फिर आजाएगा 2, अब यह हमारे पास इस तरह हो जाएगा, यह minus और minus cancel हो जाएगा, तो यह आपके पास आजाएगा, x is equal to 3, a plus b plus minus, अब अच्छों, यह देखो, minus 3 पे स्केर है, minus 3 पे स्केर हो जाएगा, तो यह क्या हो जाएगा, 9, a plus b पे स्केर हो तो यह आजाएगा, a plus b holds के, इसको open नहीं करना है, ठीक है, open कि यहाँ प्यार लेडिंग मुजूद है, तो हम इसको open नहीं करेंगे, minus अपनी जगह पे, 4, 2 जा, 8, 8 multiply, a plus b holds कर रहीं हो जाएगा, 8, a plus b holds के, under root, divided by, 2 multiplied to, 4, अब मजीद आगे, आजाएगा, तो x is equal to 3 a plus b plus minus 9 a plus b square minus 8 a plus b square 9 a plus b square मैं से 8 a plus b square निकाल होता होगे पास simple a plus b square आ जाएगा a plus b square divided by 4 इसको और इसके साथ cancel x is equal to 3 a plus b plus minus a plus b divided by 4 दो possibilities आपके पास हो गई है एक है आपके पास x is equal to 3 a plus b plus a plus b divided by 4 या x is equal to 3 a plus b minus a plus b divided by 4 3 a plus b मैं एक a plus b और प्रेट करो तो यह हो जाएगा 4 a plus b divided by 4 4 और 4 खैंसल x is equal to a plus b यहां आजाओ x is equal to 3 a plus b मैं से 1 a plus b निकाल दो तो यह हो जाएगा 2 a plus b divided by 4 2 1 2 2 2 4 x is equal to a plus b divided by 2 solution set आपके पास आजाएगा बाचें प्रेक्टिस करते रहें कि कोई मिश्किल नहीं है इसी exercise के आखरी सवाल को देखते हैं अब बचो आखरी सवाल पर आते हैं यह पिछले सवाल के निजबत थोड़ा सा आशान है आखरी सवाल में हमें किया रहें माइनस l प्लस m माइनस l x square ठीक है यह x square यह simple x है और यह हमारे पास constant है solution में आज़ें सबसे पहले आपने उसको alphabetically rearrange करने सबसे पहले x square वाला लेंगी माइनस l x square प्लस x लेंगी माइनस l प्लस m is equal to 0 ठीक है रहा है l is not equal to 0, l 0 के पर रबर नहीं अब यहां हम आ जाते हैं पहला साइन माइनस है तो पहला साइन प्लस होना चाहिए तो माइनस 1 को इस सारों के साथ multiply कर देते हैं यह हो जाएगा l x square minus 2l plus m x plus l plus m is equal to 0 यह माइनस 1 आपको पता है कि यह हां इदर माइनस 1 इदर पी डिवाइड हो जाएगा माइनस 1 इदर पी डिवाइड हो जाएगा यह माइनस 1 इदर पी डिवाइड हो जाएगा यह माइनस 1 इदर पी डिवाइड हो जाएगा x plus l plus m is equal to 0 और यह मेरे पास quadratic equation standard form में आ गई है अब हम इसको compare करते हैं compare करेंगे x square plus bx plus c is equal to 0 यह आपके पास बन जाएंगे a is equal to x square के साथ l है तो a is equal to l और b is equal to x के साथ क्या है 2l plus m minus 2l plus m और c मेरे पास है l plus m अब इसको हम quadratic equation में डालेंगे quadratic equation x is equal to minus b plus minus b square minus 4ac divided by 2 आपकी आपकी आरान से आप इसको cover कर लेंगे अब यह हमारे पास है x is equal to 9s के जागा minus और b के जागा minus 2l plus m उसके बाद plus minus 1s के जागा 1s का दागा 1sě खङकर A के जगाँ आप लिखोगे L और C के जगाँ आप लिखोगे L प्लस M divided by 2 और A के जगाँ आप लिखोगे L अब आगे आपके पास तरह हो गया X is equal to minus minus cancel 2L plus M plus minus अच्छा बचाओ यहाँ पर यह square S minus पर भी है यह square S पर है यह square सब माइनस पर आएगा तो माइनस स्क्वेर प्लस बनके ख़दम हो जाएगा और 2L plus M whole square हो जाएगा ठीक है यह आपके पास आजाएगा 2L plus M whole square minus 4L multiply by L plus M under root और divided by 2 आगे काम बहुत आजाएँ नहीं कुछ भी मिश्किल नहीं है बस आप ने घबरा आएगा आप घबरा गए बस दर गए अब यहाँ हमारे पास दर हो गया X is equal to 12 plus M plus minus a plus b whole square is equal to a square plus b square plus 2 a b a plus b whole square मैंने open का रिया ठीक है यह सारा अंडर root का है minus 4L multiply L 4L square 4L multiply M plus 4L N यह minus बाहर पाड़ो है यह 4L के साथ मुटिप्लाए हो कि यह और दिवादे बाए 2 आपी हो गहाद का एक है इसे का यहुल तो 2L plus M plus minus 2L square 2 का स्वाद का गहा फूर L square plus M square plus 2 2 तो इसा फूर 4L multiply m 4 l m minus 4 l square minus plus minus 4 l m divided by 2 अब बच्छो यहां आप देखें 4 l square उस minus 4 l square के साथ cancel plus 4 l m minus 4 l m के साथ cancel और आपके पास तक्रीबर स्वाल हो गया कि x is equal to 2 l plus m plus minus m square अच्छा यह m square इसे cancel हो जाएगी direct कर लेते हैं आप चाहो तो अगले step में कर सकते हैं plus minus m divided by 2 अब दो किसम के possibilities हमारे पास बन रही हैं एक हमारे पास है either x is equal to 12 plus m plus m plus m divided by 2 या x is equal to 12 plus m minus m divide by 2 l और यह हो जाएगा x is equal to 12 plus m plus m divided by 12 x is equal to 12 plus 2 m divided by 12 और यह हो गया x is equal to 2 common लेगा l plus m divided by 12 यह 2 or 2 cancel x is equal to l plus m divided दूसे साइड पर हमारे पास यह पास यह पास यह पास यह पास है x is equal to 12 plus m minus m divided by 12 x is equal to 12 plus m minus m के इसाँ divided by 12 12 12 के इसाँ x is equal to 1 solution सट आपके पास आगया l plus m divided by l और यह 1 तो इसे साथ हमारी एक्सरसाइज 1.2 अपने इससाँ पर पहुंची आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं यह एक्सरसाइज आपको कैसी लगी क्या हमें इस जैसी मजीद एक्सरसाइज अपलोड करनी चाहिए या नहीं करने चाहिए अपनी राय से हमें आगा की जिए क्या अड्रॉमिन्ट करने चाहिए उसके लावा अगर वीडियो पसंद आई है इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और नेक्स दीड में मालकात होगी, अपना ख्यार लखें, अल्लाहा कस्त